नमस्कार, मैं manish kumar आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं AQE के बारे में, Adaptive Query Execution। ठीक है, तो लेट ना करते हुए हम सीधा चलेंगे Laptop के स्क्रीन पर, वहीं पे सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। आज का ये वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, थोड़ा नहीं थोड़ा ज़्यादा ही लंबा हो सकता है, बट जो इन्फॉर्मेशन मिलेगी वो बहुत वर्थ इट रहेगा। इंटरव्यू में जब आप इस लेवल पे डिटेल को जाके एक्सप्लेन करोगे तो आपका सिलेक्शन पक्का होना तय है। ठीक है, तो चलिए अब चलते हैं Laptop के स्क्रीन पे। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए हमने टॉपिक दे दिया है कि हमारा आज का टॉपिक है AQE, Adaptive Query Execution। ठीक है, अब यहाँ पे इंटरव्यू क्वेश्चंस में यही पूछा जाता है कि AQE है क्या और इसकी हमें ज़रूरत क्यों पड़ी। ठीक है, ये दो क्वेश्चंस हमारे पास। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि what is AQE, AQE है क्या। तो AQE जो है वो हमें फ्लेक्सिबिलिटी देता है कि आप रन टाइम पे क्वेरी को चेंज कर सकते हो। मतलब हमें मतलब इंटरनली हो रहा होता है, स्पार्क ये कर रहा होता है। तो इसमें क्या होगा कि जैसे हमने मान लो क्वेरी लिखा कि ज्वाइन करना है दो टेबल पे, ठीक है, अब ये ज्वाइन होगा तो हो सकता है कि ये सॉर्ट मर्ज ज्वाइन हो, हो सकता है कि ब्रॉडकास्ट ज्वाइन हो। तो मान लो कि आपका टेबल इतना छोटा हो गया कि उसको ब्रॉडकास्ट किया जा सकता है, तो उस केस में AQE by default choose करेगा कि आपके टेबल को ब्रॉडकास्ट कर दिया जाए, क्योंकि आपको इनिशियली पता नहीं होगा। हो सकता है आपका टेबल का साइज बड़ा हो लेकिन बाद में जाके वो छोटा हो जाए। तो इस टाइप की जो चीज़ें हैं वो AQE करता है, मतलब कि रन टाइम पे वो क्वेरी को डायनेमिकली चेंज करता है। ठीक है, <coughs> अब आपको समझ में आ गया होगा कि why do we need AQE, क्योंकि AQE अगर डायनेमिकली चेंज कर रहा है, जैसे अगर मान लो सॉर्ट मर्ज ज्वाइन को इसने ब्रॉडकास्ट कर दिया तो इससे हमारी परफॉर्मेंस कितनी ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगी। तो ये सारी चीज़ों के लिए हम AQE का यूज करते हैं। ठीक है, अब AQE जो है वो हमें तीन कैपेबिलिटी देता है, तीन चीज़ों को अपडेट करता है डायनेमिकली, तो उसके बारे में हम बात करते हैं। एंड एक चीज़ मैं बताना भूल गया कि ये स्पार्क 3.0 एंड एबव में ये फीचर को इनरोल किया गया है। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो कि हमने लिख दिया फीचर ऑफ AQE। AQE के तीन फीचर हैं। पहला है कि ये डायनामिकली कोलिस करेगा सफल पार्टीशंस को। अब सबको डिटेल में पढ़ना है, अभी के लिए यहाँ पे बस बता दे रहे हैं। उसके बाद डायनामिकली स्विचिंग ज्वाइन स्ट्रेटेजी, जो अभी आपको बता रहा था कि वो स्विच कर लेगा सॉर्ट मर्ज से ब्रॉडकास्ट में। अब वो कैसे करता है उसके बारे में भी समझेंगे, क्योंकि क्यों और कैसे समझना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, उसी तरीके से ऑप्टिमाइज कैसे करेगा स्क्यू ज्वाइन को, उसके बारे में भी समझेंगे। तो ये तीन ऐसी फीचर्स है जो हमें AQE देता है। तो अब हम स्टार्ट कर लेते हैं अपने पहले वाले से, जो कि हमारा डायनेमिकली कोलिसिंग सफल पार्टीशन। ठीक है, तो हमने अपने नाम दे दिया है डेटा का, वो है डायनामिकली कोलिसिंग सफल पार्टीशन। ठीक है, अब पहले थोड़ा सा डेटा समझ लेते हैं, क्योंकि डेटा समझ लेंगे तो चीज़ों को करना आसान हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखो डेटा मैं दिखा देता हूँ आप लोग को कि डेटा हमने क्या किया हुआ है। हमने डेटा बनाया हुआ है यहाँ पे, और ये देखो ये डेटा है हमारा, ठीक है। यहाँ पे क्या है कि प्रोडक्ट का डिमेंशन टेबल है, और पहले फैक्ट टेबल देख लेते हैं, ठीक है। ये हमारा फैक्ट टेबल, फैक्ट टेबल में क्या है कि हमारा जो डेटा है वो पार्ट इस तरीके से है कि इसको स्क्यूड डेटा बनाया गया है। जैसे अगर आप देखोगे तो शुगर वाली जो हमारी प्रोडक्ट नेम है वो सबसे ज़्यादा लाई करता है हमारे प्रोडक्ट हमारे टेबल में, मतलब कि 80% ऑफ दी सेल्स जो आ रही है वो शुगर से आ रही है, मतलब 80% ऑफ द टाइम लोग शुगर को खरीद रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि जैसे देखो आ, हमारा एक आ, ये होता है ना प्रोडक्ट, जब हम प्रोडक्ट बेचते हैं तो बेस्ट सेलिंग प्रोडक्ट हो जाता है। उसी तरीके से हम यहाँ पे कंसीडर कर सकते हैं कि हमारा बेस्ट सेलिंग जो प्रोडक्ट है वो शुगर है, मतलब सबसे ज़्यादा हमारे पास शुगर बिकेगा। तो बाकी जो डेटा होंगी उसकी पार्टीशंस कम हो जाएगी, वो छोटे छोटे नंबर आएंगे। जैसे मान लो कि अगर शुगर एक लाख टाइम्स बिकता है तो बाकी प्रोडक्ट जो हो सकता है वो हज़ार टाइम्स, पाँच सौ टाइम्स ऐसा कुछ बिक रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से डेटा जो हो गई वो हमारी हो गई डिसप्रोपोर्शनेट, मतलब हमारी डेटा हो गई वन साइडेड, क्या बोल सकते हैं उसको, स्क्यूड हो गई, ठीक है। इसी तरीके से आप डिमेंशन टेबल बनाया हुआ है, डिमेंशन टेबल सिर्फ ज्वाइन लगाने के लिए बनाया हुआ है, जहाँ से कि हम ओल्ड प्राइस पता करने वाले हैं उसका कि उसका पिछले बार प्राइस क्या था और इस बार प्राइस क्या बढ़ के हो गया, ठीक है। इसके लिए हम ज्वाइन लगा रहे हैं। यहाँ पे ये सारी चीज़ें सैंपल डेटा पे की जा रही है, बट कॉन्सेप्ट सैंपल डेटा पे नहीं होगा, मतलब जब आप कोड लिखोगे प्रोडक्शन में तो वहाँ पे आपको प्रॉपर डेटा मिलेगी, ठीक है। तो अब जब हमारे पास एक डेटा है जो कि स्क्यूड है, ठीक है, तो उसमें अगर हम ग्रुप बाई करेंगे तो ग्रुप बाई करने पे आपको पता है, अब ग्रुप बाई की कॉन्सेप्ट पहले बताई जा चुकी है कि ग्रुप बाई जब करेंगे तो जो की होगा, एक तरह का की होगा, वो एक पार्टीशन में लाया जाएगा। सफल होगी यहाँ पे क्योंकि ग्रुप बाई जो है वो वाइड डिपेंडेंसी ट्रांसफॉर्मेशन है, ठीक है। तो वही चीज़ हम हम यहाँ पे करने वाले हैं। थोड़ा सा आप लोग को डेटा विजुअलाइज करा रहे हैं कि डेटा की पार्टीशंस कैसे दिखती है। तो चलो मान लो कि हमारे पास दो पार्टीशन है डेटा का, ठीक है, टू पार्टीशंस, मतलब कि अगर हम मान लेते हैं कि मेरे पास अगर ढाई सौ एम बी का डेटा, मतलब one twenty eight M B से कुछ भी होगा तो वो दो पार्टीशन में चला जाएगा। हम एग्जांपल के लिए ले रहे हैं कि हमारे पास ढाई सौ एम बी का डेटा है, ठीक है। ढाई सौ एम बी का मतलब कि दो पार्टीशन बनेगा डिवाइडेड बाई one twenty eight, one twenty eight H D F S की वजह से होती है, बाय डिफॉल्ट ब्लॉक साइज होता है, ठीक है। अब यहाँ पे ढाई सौ एम बी का डेटा है तो दो पार्टीशन बनेंगे और दोनों पार्टीशन में क्या होगा, स्क्यूड होगा। स्क्यूड क्यों होगा? क्योंकि हमें पता है कि शुगर सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में बिक रहा है, ठीक है। उसके बाद जो बाकी चीज़ें बिक रही है वो कम कम क्वांटिटी में बिक रही है। तो यहाँ पे जो कलर कलर कोडिंग किया जा रहा है ना, वो कलर कोडिंग इसी के लिए किया जा रहा है ताकि आपको समझ में आ जाए, ठीक है। हमारे पास अभी हमने एग्जाम्पल के लिए कितने लिए हैं, एक दो तीन चार, एक और ले लेते हैं, ठीक है। इसी तरीके से हमारा एक, एक मिनट, एक और पार्टीशन आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से हमारे पास दो पार्टीशन है और दोनों पार्टीशन में आप देखोगे तो जो हमारा ग्रीन वाला कलर है ये हमारा, इसको उसी कलर से लिखते हैं, ये जो हमारा है वो शुगर है, ठीक है। और बाकी जो प्रोडक्ट है वो थोड़े हमारे कम बिकते हैं, बाकी सब प्रोडक्ट एवरेज बिकते हैं, बट शुगर जो है हमारा सबसे ज़्यादा बिकता है। तो शुगर अगर ज़्यादा बिकता है तो शुगर की जो डेटा की पार्टीशन होगी वो ज़्यादा होगी, डेटा की वॉल्यूम ज़्यादा होगी। तो इस तरीके से हमारा ये रहा पार्टीशन वन, ठीक है। यहाँ पे ध्यान से समझना है कि क्या हो रहा है, नहीं तो फिर आप लोग को दिक्कत होगा। और यहाँ पे ये है हमारा पार्टीशन टू, मतलब कि हमारे पास डेटा था उसमें दो पार्टीशन थे और दोनों में शुगर की क्वांटिटी ज़्यादा है, बाकी सारे जो प्रोडक्ट सेल हो रहा है वो कम हो रहे हैं, ठीक है। यहाँ तक समझ गए। अब इसके ऊपर जो हम रन करने वाले हैं, क्वेरी करने वाले हैं कि ग्रुप बाई, ठीक है, हमें चाहिए ग्रुप बाई करके टोटल सेल्स पर प्रोडक्ट, ठीक है, हर एक प्रोडक्ट का कितना सेल्स हुआ है वो हमें पता करना है, ठीक है। तो ग्रुप बाई में आपको क्या पता है कि ग्रुप बाई करता है डेटा को सफल, ठीक है। अब ये जब डेटा को सफल करेगा मतलब कि हर एक डेटा का मूवमेंट होगा, हर एक की एक पर्टिकुलर की को एक साथ लाया जाएगा, ठीक है। तो जब ये सफल होगा तो कुछ इस तरीके का हमारा पार्टीशन बन जाएगा। हमारा पार्टीशन बनेगा कि शुगर जो है वो सबसे ज़्यादा डेटा है तो शुगर एक पार्टीशन में आ जाएगा, ठीक है। ध्यान से सुनना इस बात को, नहीं गड़बड़ हो सकता है। शुगर जो है पूरा वो एक पार्टीशन में आ जाएगा, ठीक है। शुगर के अलावा ये जो येलो वाली डेटा है ये दोनों जगह से की को उठा के लाएगा, ये वाले पार्टीशन से भी और ये वाले पार्टीशन से भी। तो ये जब दोनों डेटा उठ के आएगा तो हमारे पास कुछ शुगर, सॉरी ये सेकेंड वाली जो प्रोडक्ट है कुछ इस तरीके से आ जाएगी, ठीक है। इसी तरीके से बाकी सबका भी आ जाएगा। जैसे हम और कलर कोडिंग क्या था, ब्लू, वाइट और रेड, ये वाली चीज़ों को ही हम डिपिक्ट कर रहे हैं यहाँ पे कि किस तरीके से ये डेटा मूव हो रहा है, ठीक है। तो अभी हम कर लेते हैं ब्लू वाला, ठीक है। ब्लू का कुछ इतना डेटा था, ठीक है, वाइट का और एक बचा रेड, ठीक है। तो रेड का हमारा इतना डेटा था, ठीक है। इस तरीके से हमारे पास डेटा है। अब आपको पता है कि ये सारे एक अलग अलग पार्टीशंस में जाएंगे, जैसे ये P1 में जाएगा, ये P2 में जाएगा, ये P3, क्योंकि हर एक का की अलग अलग है, ठीक है। लेकिन अभी आप लोग एक चीज़ और मिस कर रहे हो, ठीक है। कलर थोड़ा गलत यूज हो गया, रेड थोड़ा कम दिखता, आप लोगों ने ऐसा सजेशन दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ आप भूल गए, जब सफल होता है तो बाय डिफ़ॉल्ट कितने पार्टीशंस बनते हैं, 200। ये चीज़ आपको हमेशा याद रखना है, 200 पार्टीशंस बनेंगे। लेकिन यहाँ पे आपको एग्जाम्पल में दिख रहा है कि बस पाँच ही पार्टीशंस है, ऐसा नहीं होगा। तो ऐसा नहीं होगा, इसका मतलब कि और भी हमारे पास पार्टीशंस बनेंगे, ठीक है। ये टोटल पार्टीशंस कितने बनेंगे, 195, ठीक है। ये कितने बन रहे हैं, 195 पार्टीशंस और बन रहे हैं, और वो सारे पार्टीशन जो होंगे वो एम्प्टी पार्टीशन होगी। ये क्या होगी, एम्प्टी डेटा होगी, ठीक है, इसमें कोई भी डेटा नहीं जाएगा। लेकिन अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे होगा गेम।
AQE क्या कर पाएगा यहाँ पे आके, ठीक है। तो जैसे ही सफल होता है, मतलब AQE का एंट्री ही वहीं पे होता है जहाँ पे डेटा सफल होना शुरू होता है, ठीक है। तो हमेशा याद रखना है कि AQE का एंट्री होगा जब सफल होना डेटा शुरू करेगा। ये चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा अभी रन करके डेटा ब्रिक्स के अंदर भी दिखाऊंगा, हर एक चीज़ दिखना चाहिए, एक एक चीज़, ठीक है। तो ये एक सौ पंचानवे पार्टीशंस खाली है, मतलब आपको एक प्रॉब्लम तो दिख रहा है कि एक सौ पंचानवे पार्टीशंस को जो स्केड्यूलर है हमारा स्पार्क का, उसको तो स्केड्यूल करना पड़ेगा, उसको टास्क देना पड़ेगा, भले ही वो थोड़ी समय में ख़त्म हो जाए, मिली सेकेंड सेकेंड में ख़त्म हो जाए, लेकिन उस प्रोसेस को उसको मैनेज करना पड़ेगा, मतलब स्केड्यूल भी करना पड़ेगा और मॉनिटर भी करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमारी जा रही है रिसोर्स की वेस्टेज, पहली चीज़, ठीक है। अब दूसरी चीज़ आप देख रहे होगे कि यहाँ पे जो पांच पार्टीशंस है, राइट, पांच पार्टीशंस को रन करने के लिए कितने टास्क लगेंगे, पांच टास्क लगेंगे, राइट। अभी हम एक सौ पंचानवे टास्क को थोड़ा देर के लिए इग्नोर करते हैं, तो ये इसको रन करने के लिए हमें चाहिए होगा पांच टास्क, ठीक है। अब ये पांच टास्क चलेगा, तो अब क्या हो रहा है कि देखो ये जो P1 वाला टास्क है वो सबसे लॉन्गर टाइम लेगा, राइट, लॉन्गर टाइम। बाकी जो है वो छोटे छोटे पार्टीशन, मतलब वो जल्दी जल्दी अपना काम कर देगा। अगर मान लो कि आपको ही गिनती करने बोल दें कि आपको एक से एक लाख तक गिनना है और किसी को बोल दें कि एक से सौ तक गिनना है, तो वो जल्दी सौ से सौ तक गिन के ख़त्म कर देगा, लेकिन एक लाख को गिनने वाले में टाइम लगेगा। तो सेम चीज़ यहाँ पे भी होगी कि पार्टीशन वन जिस भी टास्क पे जाएगा उसको रन करने में टाइम लगेगा। तो यहीं पे वो कॉन्सेप्ट आती है 199 आउट ऑफ 200 टास्क। ये वाली चीज़ आप लोगों ने बहुत बार देखी होगी कि हर एक टास्क तो रन हो गया, लेकिन एक टास्क जो है वो बहुत ज़्यादा टाइम ले रहा है रन करने में, ठीक है। तो यहाँ पे है ऑप्टिमाइजेशन की ज़रूरत, मतलब कि अब इस डेटा के साथ क्या किया जाएगा कि थोड़ा सा यहीं पे इमेज में ही अपडेट करके दिखा देता हूँ, क्योंकि वापस नया इमेज बनाने में टाइम लगेगा, ठीक है। तो अब क्या करेगा AQE यहाँ पे कहेगा रुको, अब हमें रोल प्ले करना पड़ेगा, ठीक है। तो AQE क्या करेगा कि वो बोलेगा कि ये वाले पार्टीशंस को उठा के, ये वाले पार्टीशंस को उठा के हम इसमें मर्ज कर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से इसको क्या कर देगा, कोलिस करना बोलते हैं इसको, क्या करना बोलते हैं, कोलिस, ठीक है। इसी तरीके से ये वाले पार्टीशंस को, ये जो हमारा रेड वाला पार्टीशंस है, इसको यहाँ से उठा के और इसके पी पी फोर में ऐसे इंक्लूड कर देगा, ठीक है। पी फाइव भी यहाँ पे कोलिस कर देगा, ठीक है। तो अब ये जैसे ही कोलिस होगा तो अब ध्यान देना कितने टास्क आपके पास बचे हैं, टास्क गिनो सही से, एक शुगर वाली, राइट, दूसरी हमारी ये जो अभी कोलिस होके बनी है येलो और ब्लू कलर वाली, और एक जो हमारी वाइट और रेड कलर वाली। मतलब कि अब हमारे पास कितने टास्क बनेंगे, तीन टास्क बनेंगे। तीन टास्क बनेंगे मतलब कि दो टास्क हमारे कम हो गए, दो टास्क मतलब कि दो सीपीयू कोर हम कम यूज करेंगे, ठीक है, समझ रहे हो। यहाँ पे हमारी कितनी ये हो गई, सीपीयू कोर बच गई, ठीक है, दो सीपीयू कोर हमने बचा लिया। प्लस हमने क्या किया कि अब देखो 199 आउट ऑफ 200 जो टास्क थी वो कंप्लीट हो रही थी। अब क्या होगा कि अब तीनों लगभग सेम टाइम पे कंप्लीट होगा। अगर अभी भी ये मान लो कि अगर पाँच सेकेंड लेता है, ठीक है, तो ये लगभग चार सेकेंड लेगा, ये लगभग सॉरी ये लगभग चार सेकेंड लेगा और ये थ्री पॉइंट फाइव सेकेंड लेगा। मतलब इस तरीके से हमने डेटा को एक इस लेवल पे पहुंचा दिया कि अब ज़्यादा स्क्यूड डेटा एक नहीं देखने को मिल रहा है, ठीक है। पहली चीज़ आपको समझ में आ गया कि किस तरीके से हम इसको कोलिस कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो आपको लिखा हुआ था, एक मिनट, यहाँ पे जो आपका पहला ही चीज़ लिखा हुआ था कि डायनामिकली कोलिसिंग, मतलब कि डायनामिकली क्या कर रहा है, कोलिस कर रहा है सफल पार्टीशन को। तो यहाँ पे आप लोगों ने देख लिया कि सफल पार्टीशन को इसने कोलिस कर दिया। लेकिन आपके दिमाग में एक और क्वेश्चन आना चाहिए कि अगर मान लो कि बाकी डेटा बहुत छोटे हो गए और एक डेटा बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया, जो कि इस केस में है लेकिन हमने इमेज में नहीं दिखाया आपको, राइट। तो जैसे अगर मान लो कि यहाँ पे हमारा ये डेटा, सॉरी कलर सेम रखते हैं नहीं तो फिर गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो हमारा शुगर वाला डेटा था वो कुछ इस तरीके का था, ठीक है। ये हो गया हमारा शुगर वाला डेटा जो कि 80% ऑफ द डेटा है, ठीक है। और बाकी सब मिला के अगर हम मान लो कोलिस भी कर लेते हैं, ठीक है, हम क्या कर रहे थे, कोलिस कर रहे थे, कौन कौन से कलर को कोलिस कर रहे थे, ब्लू, ठीक है, ब्लू को कर रहे थे। उसके बाद हम और कौन सा कर रहे थे, येलो, ब्लू, रेड, वाइट, ठीक है, ब्लू हो गया, येलो हो गया, ठीक है, रेड हो गया और वाइट हो गया। अब आपको कुछ प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है क्या? देखो ऑल्दो हमने इन सारे को कोलिस कर दिया, लेकिन कोलिस करने के बाद भी ये वाला जो डेटा है वो अभी भी बहुत ज़्यादा बड़ा है। तो अभी भी हम जो अपने 199 आउट ऑफ 200 वाली टास्क वाली जो सिचुएशन में फंसेंगे वो अभी भी फंसेंगे, ठीक है। इवन हम कोलिस कर लेते हैं, अगर कोलिस कर भी लेते हैं तो अभी हमारे पास कितने टास्क हो जाएगा, वन आउट ऑफ टू टास्क हो जाएगा। अब ये वन आउट ऑफ टू कैसे आया, क्योंकि अब हमने कोलिस कर लिया है, हमने AQE लगा दिया है, तो मतलब कि अब वो 198 टास्क तो नहीं बनेंगे, राइट। पहली चीज़ जो यहाँ पे 195 ब्लैंक पार्टीशन बनती वो सब नहीं बनेगी। अब सिर्फ दो पार्टीशन बनेंगे, तो दो पार्टीशन में होगा कि one out of two task complete हो जाएगा, मतलब ये टास्क तो जल्दी से कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन ये शुगर वाली जो डेटा है वो कंप्लीट नहीं होगी। अब नहीं होगी तो क्या होगा, अब इस केस में हम करते हैं ये, तो यहाँ पे हम करेंगे स्क्यू को फिक्स, ठीक है। अभी तक हमने कोलिस किया था, बट यहाँ पे हमें कोलिस नहीं करना पड़ेगा, यहाँ पे हमको डेटा को तोड़ना पड़ेगा। तो डेटा तोड़ने के लिए भी रूल है, ऐसे नहीं कि आप किसी भी पार्टीशन को कभी भी तोड़ दोगे, ठीक है। तो अगर आपको डेटा को तोड़ना है, जैसे 80% का डेटा अगर मान लो इसको और मल्टीपल पार्टीशंस बनाने हैं, मान लो कि यहाँ पे 80% डेटा, यहाँ पे 20% है, तो इसको अगर हम चार पार्ट में तोड़ दें तो 20-20% के बन जाएंगे, राइट। तो हम कुछ इस तरीके का सॉल्यूशन चाहते हैं। देखो यहाँ से हम क्या सॉल्यूशन चाहते हैं कि शुगर वाली जो है वो 20-20% की चार बन जाए, ठीक है, चार पार्टीशन बन जाए और एक पार्टीशन जो है ये कलरफुल वाली जो हमारी है ब्लू और क्या है येलो, रेड और वाइट, ठीक है। तो इस तरीके से सबके पास अब कितना कितना परसेंट हो गया, बीस परसेंट, मतलब कि अब जो है हमारा पांच टास्क बनेगा। ऑल्दो हमारे पास कितने टास्क बन जाएंगे, पांच टास्क बनेंगे, लेकिन पांचों जो है वो ऑलमोस्ट सेम टाइम पे कंप्लीट होगा। तो इस केस में क्या होगा कि डेटा को आपको करना पड़ेगा स्प्लिट। तो ये स्प्लिट करने के लिए हमारे पास लॉजिक ये है, आप ऐसे सिंपली नहीं कर सकते, इसके लिए रूल है, दो कॉन्फ़िगरेशन, वो कॉन्फ़िगरेशन की बात बताता हूँ। अगर आपका डेटा, ठीक है, यहाँ पे लिख देता हूँ, इफ़ योर क्या स्क्यूड डेटा, ठीक है, अगर आपका skewed data is more than five times, ठीक है, कितना, more than five times of median, ठीक है, and and size of the skewed data, ठीक है, size of the skewed data is greater than, ठीक है, ग्रेटर देन 256 MB। अगर ये दोनों केस सेटिस्फाई होगा तभी हमारा डेटा जो है स्प्लिट में जाएगा। मतलब कि अगर आपका डेटा दो सौ छप्पन एम बी से बड़ा हो गया, मतलब वो पार्टीशन जो बनाया आपने, जो आपकी ग्रुप बाई की वजह से पार्टीशन बनी, वो अगर वो 256 एमबी से ज़्यादा बन जाता है तब वो स्प्लिट में जाएगा। प्लस अगर उसका मीडियन, जो आपका बाकी डेटा, जैसे ये सारे डेटा है, तो मीडियन आपको पता है, मीन मीडियन जो मीडियन होता है, तो मीडियन कहीं इसी के बीच में लाई करेगा, क्योंकि मीडियन जो है वो अपना कैसे कैलकुलेट किया जाता है, सॉर्ट कर दिया जाता है और सॉर्ट करके बीच में पता किया जाता है कि कहाँ पे मीडियन है। तो मीडियन छोटा होगा तो छोटा का पाँच गुना कम से कम होना चाहिए। अगर मीडियन हमारा आ रहा है कि फिफ्टी एम बी, राइट, मीडियन चलो फिफ्टी एम बी नहीं फाइव एम बी मान लेते हैं, ठीक है, कि मीडियन हमारा छोटा छोटा डेटा है इंटू फाइव, मतलब कि अगर वो पार्टीशन का साइज ट्वेंटी फाइव एम बी से बड़ा होगा तभी होगा। तो ट्वेंटी फाइव एम बी तो ये होना चाहिए, प्लस टू फिफ्टी सिक्स MB वाली कंडीशन दोनों मैच करेगी तभी हमारा डेटा जो है वो स्क्यूड माना जाएगा, वरना स्क्यूड नहीं माना जाएगा। तो स्क्यूड मारने की भी कंडीशन बता दिया और कब डेटा स्प्लिट होगा, कब डेटा कोलिस होगा, ये सारी चीज़ें भी बता दिया। तो यहाँ पे हो गई डायनेमिकली कोलिसिंग सफल पार्टीशन। ये वाली चीज़ आप आसानी से अब समझ चुके हो किस तरीके से हमारा डेटा जो है वो स्प्लिट हो रहा है और किस तरीके से वो कोलिस भी हो रहा है, ठीक है। अब हम अगली वाली टॉपिक के बारे में बात करेंगे। अगला वाला टॉपिक हमारा क्या है, अच्छा इसको दिखाना भी तो पड़ेगा, ये जो प्रोसेस रन हुआ है उसको दिखाता हूँ मैं।
यहाँ पे मैंने रन किया हुआ है आ, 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 ये लास्ट, ठीक है। ये देखो हमारे पास कितने पार्टीशंस बने, नंबर ऑफ पार्टीशंस 200, राइट। क्यों बने? क्योंकि सफल हुआ है डेटा, ठीक है। ग्रुप बाय किया हुआ है बस यहाँ पे। और देखो जब AQE सफल रीड किया, मतलब AQE ने जब रीड किया उस डेटा को तो मात्र उसने एक पार्टीशन में कन्वर्ट कर दिया, इसलिए क्योंकि उसके पास उतना डेटा था नहीं, तो सारे डेटा को एक साथ कोलिस कर दिया। मतलब कि आगे की जब प्रोसेस चलेगी तो एक ही पार्टीशन डेटा पे चलेगी, ठीक है। ये सिर्फ यहीं पे एडवांटेज नहीं करेगा, ये आपको आगे भी करेगा। जैसे एक क्वेश्चन मुझे मिला था, किसी ने कमेंट सेक्शन में पूछा था कि how will we define कि how many partition do we need. तो अब आपको पार्टीशन डिसाइड करने की जरूरत नहीं है, आप एक बड़ा सा नंबर सा पार्टीशन सेट कर दो और फिर उसके बाद जैसे 200 भी नहीं, आप 5000 भी सेट कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो वो आपको कोलिस करके एक जो आपको एग्जैक्ट नंबर चाहिए वो डायनेमिकली आपको स्टैटिस्टिक्स पढ़ के देगा। और ये सारे इसके अंदर के स्टैटिस्टिक्स है। तो मैं बता देता हूँ कि ये आपको मिलेगा कहाँ, ठीक है। तो जैसे आप प्रोसेस को रन करोगे ना, एक मिनट, जब आप प्रोसेस को रन करोगे तो यहाँ पे S Q L slash data frame का एक टैब मिलेगा, उस टैब में जाके आपको देखना है। और यहाँ पे डिटेल्स के अंदर आपको फिजिकल प्लान भी मिल जाएगा कि किस तरीके से प्लान बनाई गई है। देखो पहले डेटा को स्कैन किया गया है, फिर एग्रीगेट किया गया, आपको ग्रुप बाय में बताया हुआ है। फिर उसके बाद कहाँ गया, AQE सफल रीड किया। ये देखो AQE कब सीन में आएगा, जब हमारा डेटा सफल में जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर इसने एक और हैश एग्रीगेट लगाई, रीड राइट वाली चीज़ है, और उसके बाद ख़त्म कहानी। तो हमारा 200 पार्टीशन जो था वो एक पार्टीशन में कन्वर्ट हो गया। अब ये एडवांटेज आगे भी जाके देगा कि आपके पास एक ही पार्टीशन होगा तो आपका डेटा स्क्यू के चांसेस कम होंगे, क्योंकि ऑलरेडी कैलकुलेट होके आ रहा है। अगली बार भी अगर ये 200 पार्टीशन चला जाता तो अगली बार भी आपको दो सौ दो सौ टास्क स्पॉन करने पड़ते और वो 200 टास्क में से हो सकता है कि 199 टास्क खाली होता, बट जो हमारा स्पार्क है उसको बार बार वो 199 टास्क को स्केड्यूल करना पड़ता, प्लस उसको मॉनिटर करना पड़ता कि टास्क सही से चला है नहीं चला है, ठीक है। तो ओवरहेड से आप बच गए, प्लस आपका 199 कोर भी बच गया थोड़े टाइम के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे पूरी चीज़ें डिटेल में दी हुई है, बस मैं आपको वही चीज़ दिखा रहा था कि यहाँ पे एक्सचेंज में जब डेटा गया था तो इसके पास 200 पार्टीशंस थे, लेकिन जैसे ही आ, हमारा AQE ने रीड किया तो उसको कोलिस करके एक पार्टीशन में कन्वर्ट कर दिया। यही चीज़ हमें यहाँ पे सीखनी थी, जो कि पूरा हमने यहाँ पे डिटेल में आपको सिखा दिया है, ठीक है। अब हम अब हम बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट वाले पे, जो कि हमारा डायनेमिकली स्विचिंग ज्वाइन स्ट्रैटेजी। अब ये ज्वाइन की स्ट्रैटेजी को कैसे डायनेमिकली चेंज करेगा उसके बारे में हम देखेंगे अभी थोड़ी देर में, ठीक है। ठीक है, तो अब हम अपने दूसरे कंडीशन पे आ गए हैं AQE का। ये है डायनेमिकली स्विचिंग ज्वाइन स्ट्रैटेजी, ठीक है। अब इसके बारे में समझते हैं, ठीक है। जैसे हमारे पास यहाँ पे हम एग्जांपल ले लेते हैं कि हमारे पास दो टेबल है, ठीक है। एक टेबल ये है और दूसरा टेबल ये है, ठीक है।
ये हो गया टेबल वन और ये हो गया टेबल टू। अब यहाँ ध्यान से सुनना, ये दोनों ही टेबल बड़ी है, मतलब मान लो कि ये भी है दस जी बी की, ठीक है, और ये भी है कुछ ऐसा बीस जी बी का, ठीक है। इस तरीके से हमारे पास दो टेबल है और दोनों की साइज़ बहुत बड़ी है, ठीक है। अब क्या है कि अब हम इसको लगाते हैं ज्वाइन, ठीक है, ज्वाइन ऑन सम कंडीशन। ये हमारा दोनों टेबल का ज्वाइन लगेगा। मान लो कि अभी हमारा जो एग्जाम्पल है उसके हिसाब से होगा ये प्रोडक्ट नेम के हिसाब से, ठीक है, प्रोडक्ट नेम पे हम लगाते हैं, ठीक है। अब जब हम प्रोडक्ट नेम पे ज्वाइन लगाएंगे तो उस केस में क्या होता है कि जैसे देखो यहाँ पे दस जी बी का डेटा है, यहाँ पे बीस जी बी का डेटा है, तो बाय डिफ़ॉल्ट जो है हमारा स्पार्क किस में जाएगा, वो जाएगा सॉर्ट मर्ज ज्वाइन में, ठीक है, सॉर्ट मर्ज ज्वाइन। क्योंकि क्या होगा कि जब ये हमारा स्पार्क कंप्यूट इंजन जब इसके डैग को बना रहा होगा तो वहाँ पे वो इनपुट साइज को रीड करेगा, इनपुट साइज को रीड करेगा तो इसे मिलेगा टेन जी बी और ट्वेंटी जी बी, राइट। यहाँ पे हमें टेन जी बी और ट्वेंटी जी बी की दो टेबल मिल गई। तो उसके हिसाब से अभी इसको पता है कि ये टेन एम बी से कम ज़्यादा है हमारा वैल्यू, तो ये इसको ब्रॉडकास्ट तो नहीं कर पाएगा, राइट। तो ब्रॉडकास्ट हैज़ ज्वाइन तो यहाँ पे नहीं लगेगा। लेकिन अब मान लो कि हम यहाँ पे मल्टीपल ट्रांसफॉर्मेशंस लगाते हैं और ट्रांसफॉर्मेशंस के बाद जो हमारी टेबल की कंडीशन बचती है वो कुछ इस तरीके से हो जाती है कि टेबल वन जो था वो हमारा, टेबल वन जो था हमारा वो दस जी बी के जगह अब आठ जी बी का बच जाता है, और ये जो है टेबल टू जो है वो बहुत ज़्यादा ही रिड्यूस होके ये मान लो कि फाइव एम बी का बन जाता है, मतलब लेस देन टेन एम बी कुछ भी बन जाता है, ठीक है। तो क्योंकि अब डैग पहले बन चुका होता है तो डैग क्या करेगा कि वो बोलेगा कि नहीं अभी भी हम सॉर्ट मर्ज ज्वाइन लगाएंगे। लेकिन अगर हमारा AQE इनेबल्ड होगा, Adaptive Query Execution इनेबल्ड होगा, तो ये रन टाइम पे स्टैटिस्टिक्स चेक कर रहा है, तो ये रन टाइम के स्टैटिस्टिक्स है, ये स्टार्टिंग के स्टैटिस्टिक्स नहीं है, ये रन टाइम पे स्टैटिस्टिक्स मिला है कि कुछ फिल्टर्स लगे हुए थे हमारे टेबल पे, उसकी वजह से इसकी वैल्यू ए हो चुकी है। पहले था ये इनिशियल, ठीक है, जब हमारा डैग बन रहा था तो डैग बनाते वक्त हमें सॉर्ट मर्ज ज्वाइन का मिला था फीचर कि हाँ आप सॉर्ट मर्ज ज्वाइन कर सकते हो, इसने दोनों को इनिशियल को रीड करके डैग बना के दे दिया हमें, ठीक है। ये था इनिशियल, मतलब फाइनल प्लान में ही रहता है, लेकिन फाइनल प्लान भी अपडेट होता है बाद में, ठीक है। तो फाइनल प्लान कैसे अपडेट होगा, हमको पता है कि कॉस्ट बेस्ड मॉडल से एसोसिएट करके फाइनल प्लान बनती है, और जब फाइनल प्लान बनती है तो फाइनल प्लान भी गलत हो सकती है, वो बेस्ड ऑन कि हमने कौन सी फिल्टर, कौन सी कॉलम्स पे फिल्टर लगाई है, कितनी कॉलम्स को हमने ड्रॉप करी है, मतलब प्रेडिकेट पुश डाउन एक तो हो गया। उसके बाद हमारी कॉलम की प्रूनिंग को क्या बोलते हैं, कॉलम प्रूनिंग को डायनेमिक प्रूनिंग ऐसा कुछ बोलते हैं, ठीक है। कॉलम प्रूनिंग होता है, ठीक है, नहीं पार्टीशन प्रूनिंग नहीं, कॉलम प्रूनिंग होता है, मतलब कि कॉलम जो एक्स्ट्रा होता है उसको नहीं चाहिए, प्लस जो हमारे फिल्टर्स होते हैं उस फिल्टर को प्रेडिकेट पुश डाउन किया जाता है, मतलब पहले से पहले ही उसको फिल्टर आउट कर लिया जाता है, ठीक है। तो चलो अब ये हो गई रन टाइम के स्ट्रेटजी, मतलब दो चार ट्रांसफॉर्मेशन लगे उसके बाद ये कंडीशन हो गई। तो अगर AQE इनेबल्ड नहीं होता तो ये बोलता कि सॉर्ट मर्ज ज्वाइन करना है, राइट, क्योंकि डैग बना के दे चुका है। लेकिन अब AQE हमारा हो गया है ट्रू, मतलब हमने इसको इनेबल्ड कर दिया है, तो इनेबल कर दिया है। तो अब हमें पता है कि हमारा लेस देन टेन एम बी हो गया है टेबल टू का साइज, मतलब कि हम इसको ब्रॉडकास्ट कर सकते हैं, राइट। तो जब ये ब्रॉडकास्ट हो सकता है तो फिर इस केस में क्या होगा कि अब हमें हमारा जो ज्वाइन की स्ट्रैटेजी है वो चेंज होते हुए दिखेगी, ठीक है। अब चेंज होके ये हो जाएगा ब्रॉडकास्ट ज्वाइन। अब ब्रॉडकास्ट ज्वाइन लगने से क्या होता है, हमको पता है कि ब्रॉडकास्ट ज्वाइन सबसे फास्ट होता है, तो हमारा चीज़ें फास्ट चलने लगेंगे। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ और आपको ध्यान देनी है कि ये सफल के बाद हो रही होती है, तो आप सफल को नहीं हटा सकते हो, सिर्फ और सिर्फ आप सॉर्ट और मर्ज को हटा सकते हो, ब्रॉडकास्ट कर सकते हो। तो सफलिंग तो अभी भी होगी, ठीक है। तो यही होता है डायनेमिकली स्विचिंग ज्वाइन स्ट्रैटेजी, मतलब हमने डायनेमिकली रन टाइम पे चेंज कर दिया ज्वाइन वाली स्ट्रैटेजी को। इनिशियली जो स्ट्रैटेजी आई थी उसको हमने फाइनल प्लान से रिप्लेस कर दिया, ठीक है, मतलब फाइनल प्लान में अपडेट कर दिया, ठीक है। तो आशा करते हैं कि ये वाली चीज़ आप लोगों को समझ में आ गई है होगी कि कैसे हम ज्वाइन स्ट्रैटेजी को स्विच कर रहे हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं हमारा थर्ड टॉपिक, मतलब थर्ड फीचर क्या था इसका, यहाँ पे देख लेते हैं। ये है <coughs> हमारी थर्ड वाली फीचर है डायनामिकली ऑप्टिमाइजिंग स्क्यू ज्वाइन, ठीक है। अब अगर हमारे पास डेटा स्क्यूड है तो उसके ज्वाइन को कैसे हम ऑप्टिमाइज करेंगे उसके बारे में देखने वाले हैं, ठीक है। तो अब हमने टॉपिक का नाम दे दिया है डायनेमिकली ऑप्टिमाइजिंग स्क्यू ज्वाइन, ठीक है। स्क्यू होने वाला है कब, ज्वाइन के टाइम पे, ठीक है। तो अगेन जो हमने पिछली बार कंडीशन ली थी कि हमारे पास दो टेबल है, ठीक है, दोनों ही मेरे पास बड़े टेबल है, ठीक है। मैं यहाँ पे एग्जाम्पल ले लेता हूँ अगेन, ठीक है। इस बार थोड़ी अलग चीज़ें हैं तो उसको ध्यान से सुनना है, वरना दोनों के बीच में कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। ये है टेबल वन और ये है टेबल टू, ठीक है। दोनों के पास अभी मान लो कि सेम ले लेते हैं कि एक के पास दस जी बी है, एक के पास बीस जी बी है, ठीक है। अब ये होने वाला है ज्वाइन, ठीक है। ज्वाइन से पहले हम जान लेते हैं कि हमने आपको दिखाया था कि हमारा जो डेटा है वो स्क्यूड है, मतलब कि शुगर वाली जो डेटा की पार्टीशन है वो बहुत ज़्यादा है, एट्टी परसेंट के अराउंड है, ठीक है। तो जब भी सफलिंग होगा, अब आपको पता चल गया है कि जब भी सफलिंग होगा तो सफलिंग होने के बाद हर एक टेबल का अपना डेटा होगा, राइट, इसका अपना डेटा होगा और इसका अपना डेटा होगा। दोनों को मैं थोड़ा साइड बाय साइड बना ले रहा हूँ, ठीक है। दोनों में ही मान के चलते हैं कि एक की जो है वो ज़्यादा बड़ा है। अब ज़रूरी नहीं कि दोनों टेबल में एक की बड़ा होगा, तो चलो एक को छोटा ले लेते हैं, ठीक है, एक को एज यूजुअल ही ले लेता है बाकी टेबल के जैसा ही, ठीक है। लेकिन जो हमारा लेफ्ट साइड में है वो थोड़ा ज़्यादा बड़ा है, ठीक है, इस तरीके से। समझ में आ गया। ये हमारा जो है वो शुगर का डेटा है, ठीक है, यहाँ पे भी शुगर वाली की है, क्योंकि अब अब अगर आप जब सफल करते हो डेटा तो सेम की जो है वो एक जगह पे आके आ जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से हमारे पास मल्टीपल डेटा पार्टीशंस हो सकते हैं, लेकिन हम एक पार्टीशंस की बात कर रहे हैं, मतलब कि आउट ऑफ टेन जी बी मात्र एक सौ अट्ठाईस एम बी के डेटा को हम उठाए हैं फिलहाल के लिए, एक पार्टीशन को उठाएं। इधर से भी हम बस एक पार्टीशन को उठाए हैं जो कि है हमारा 128 एम बी का, और उसमें डेटा को देख रहे हैं वही सेम चीज़ रेप्लिकेट होगा बाकी चीज़ों में। ऐसा ज़रूरी नहीं है, but 90% percent of the time yes ऐसा ही होता है, ठीक है। उसके अलावा हमारे पास और भी डेटा है जो कि छोटे-छोटे डेटा है, ठीक है। तो अगेन हम कुछ कलर कोड अलग-अलग ले ले रहे हैं ताकि आप लोग को समझाने में आसानी होगा मुझे, ठीक है। ठीक है, लेफ्ट साइड का टेबल कुछ इस तरीके से हमारे पास डेटा की वॉल्यूम है। अब राइट हैंड साइड में भी हमारे पास टेबल है, राइट। तो इसका जो डेटा है वो ऑलमोस्ट सिमिलर है, थोड़ा बहुत का डिफरेंस है, ठीक है। यहाँ तक हम समझ गए। एक और है वाइट कलर, ठीक है। अब ये दोनों क्या होगा, अब ये दोनों आएगा ज्वाइन के लिए, राइट। यहाँ पे ये दोनों जब अपना ज्वाइन कंडीशन लगाने के लिए आएगा, क्योंकि इसका अपना की सेपरेट हो चुका है सफल के बाद, इसका अपना की सेपरेट हो चुका है। अब इन दोनों को सेम की को सॉर्ट कर, मतलब पहले हाँ इन दोनों को सॉर्ट मर्ज ज्वाइन में ले जाना है, तो सफल होके सेम की को एक जगह लाया जाएगा, उसको फिर सॉर्ट किया जाएगा और फिर मर्ज कर दिया जाएगा, ठीक है। यही होता है हमारा ज्वाइन, राइट। अगर ज्वाइन आपको समझना है तो ज्वाइन हमने पहले वीडियोज़ में डिटेल में बता रखी है, ठीक है। <clears throat> तो अब क्या हो जाएगा, अब जब ये दोनों एक जगह पे आएंगे, ये दोनों मिलके एक जगह पे आएगा, तो कुछ हमारा कंडीशन इस तरीके का बन जाएगा कि शुगर वाली जो डेटा की पार्ट पार्टीशन है, मतलब वो इतनी बड़ी हो जाएगी, ठीक है। बाकी सब हमारा, एक मिनट कलर अलग कर लेते हैं, जो जैसा कलर के साथ है वैसा ही कलर कोडिंग करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। ये हो गया, उसके बाद रेड वाला, ठीक है, एंड then एक वाइट वाला, ठीक है। अब देखो पहली बार जब हमने पढ़ा था तब हम इन सारे पार्टीशंस को जैसे ग्रुप बाय वगैरह कर रहे थे तो वहाँ पे कोलिस कर रहे थे, लेकिन यहाँ पे कोलिस नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे हर एक डेटा का अपना पार्टीशन बन चुका है, हर एक की, अब ये हर एक की पे एक पार्टीशन बन जाएगा, राइट। वो सब आपको बताया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे जब हमारे पास हर एक, जैसे ये शुगर का हो गया, इसी तरीके से मान लो अभी एग्जांपल के लिए ये ले लेते हैं कि ये कॉस्मेटिक का कुछ डेटा है, ठीक है, ये कुछ हमारा टूथपेस्ट का डेटा है, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा जो डेटा है वो हर एक का वॉल्यूम अलग अलग है, और जब ये खास करके देखा जाता है जहाँ पे हमारा बेस्ट सेलिंग प्रोडक्ट होता है वहाँ पे, तो ठीक है।
तो जब हम इस डेटा को अब ले जाएंगे प्रोसेस करने के लिए, राइट, अब इसको हमको क्या करना पड़ेगा, एक पार्ट चार पार्टीशन है तो टोटल पहले कितने टास्क बनेंगे, चार टास्क बनेंगे, ठीक है। अब क्या है कि इसका जो डेटा वॉल्यूम है वो बहुत ज़्यादा हो चुका है, ठीक है, क्योंकि एक पार्टीशन में ज़्यादा डेटा आ गया है। तो अगेन वही चीज़ आ जाएगा कि 199 आउट ऑफ 200 टास्क वाली चीज़ों में इशू आ जाएगी कि 199 टास्क चल जाएंगे, एक टास्क परफॉर्म ही कर रहा है अभी तक, ठीक है। तो इस केस में इसका सॉल्यूशन क्या होगा <clears throat> कि आपका जो ये डेटा है उसको स्प्लिट किया जाएगा, ठीक है। अब ये स्प्लिट के बारे में आते हैं थोड़ी देर में, लेकिन पहले ये समझ लीजिए कि डेटा जब ज़्यादा हो चुका है, टास्क नहीं परफॉर्म कर पा रहा है, तो पहले इशू कौन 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 सी आएगी, तो इशू आएगी सबसे ज़्यादा आउट ऑफ मेमोरी एक्सेप्शन। यही हमें सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन में देखने को मिलता है। एग्जीक्यूटर आउट ऑफ मेमोरी में चला जाता है क्योंकि एक पार्टीशन बहुत बड़ा हो जाता है, बाकी पार्टीशंस छोटे होते हैं, ठीक है। अगर मान लो ये तीन टास्क को चलने में अगर तीन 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 सेकंड में अगर ये तीनों पैरेलल टास्क चल जा रहे हैं, बट ये टास्क अभी तक नहीं चल रहा है, मान लो कि टेन सेकंड के बाद हमें आ रहा है कि आपका ये टास्क फेल हो चुका है क्योंकि इसके पास इतनी मेमोरी नहीं थी कि ये अपने ज्वाइन को परफॉर्म कर सके, ठीक है। ऐसी वाली सिचुएशन आती है, आउट ऑफ मेमोरी जाती है। तो जब आउट ऑफ मेमोरी जाती है तो इसके सॉल्यूशन क्या क्या है हमारे पास, ठीक है। अगर आउट ऑफ मेमोरी हमारा जाता है तो उसका सॉल्यूशन क्या क्या है, उसका सॉल्यूशन हमारे पास है, एक तो है सॉल्टिंग, ठीक है, और दूसरा जो है हमारे पास वो है AQE, ठीक है। सॉल्टिंग किसी और वीडियो में बात कर लेंगे, आज हम AQE का बात कर रहे हैं, ठीक है। तो AQE क्या करेगा, ठीक है, AQE के पास क्या होता है कि सफल रीडर होता है, ठीक है। AQE सफल रीडर मैंने दिखाया भी था आप लोगों को, ध्यान दिया होगा, तो AQE सफल रीडर होता है, ठीक है। अब ये AQE सफल रीडर क्या करेगा, इसको पता है कि दोनों साइड डेटा की पार्टीशंस में गड़बड़ है, राइट। तो अगेन हम इस इमेज को कॉपी कर लेते हैं, ये वाली इमेज हमें काम आएगी अगेन समझाने के लिए, तो मैं इसको थोड़ा कॉपी कर लेता हूँ और वापस समझाता हूँ, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या है, AQE सफल रीडर है और उसके पास रन टाइम की स्टैटिस्टिक्स है कि कौन सी पार्टीशंस कितनी बड़ी है, ठीक है। तो ये क्या करेगा कि ये जो है हमारा जो पार्टीशन डेटा जो ज़्यादा स्क्यूड हो चुका है उसको स्प्लिट कर देगा मल्टीपल छोटे छोटे पार्टीशंस में, ठीक है। अब पार्टीशंस में कब स्प्लिट करेगा ये रीजन आपको आ, मतलब ये क्वेश्चन का आंसर आपको दे दिया जा चुका है कि अगर 256 MB से ज़्यादा बड़ा हो जाएगा या मीडियन से पाँच गुना से ज़्यादा बड़ा हो जाएगा वो पार्टीशन, मतलब कि वो डेटा हमारा स्क्यूड हो चुका है। तो हमारा शुगर वाला जो डेटा है वो स्क्यूड हो चुका है, तो इसको क्या करेगा कि ये दो पार्ट में स्प्लिट कर देगा, ठीक है। इसको ऐसे ये दो पार्ट में स्प्लिट कर देगा, ठीक है। अब दो पार्ट में स्प्लिट करेगा तो ये क्या हो जाएगा, शुगर का जो डेटा हो जाएगा वो फर्स्ट हाफ तो इधर आ जाएगा, ठीक है, ये वाला फर्स्ट पार्टीशन बन जाएगा, और इसके ऊपर एक और पार्टीशन बन जाएगा सेम साइज का, हमारे पास P2 बन जाएगा ये, ठीक है। ये कौन सा वाला, ये जो सेकेंड हाफ वाला स्प्लिट आया था वो यहाँ पे आ गया, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक इशू हो जाएगा, अगर आपने पार्टीशन को तो तोड़ दिया, लेकिन अगर राइट हैंड साइड में अगर एक ही पार्टीशन रहेगा तो ज्वाइन कैसे लगेगा, राइट। तो ज्वाइन करने के लिए इस डेटा को डुप्लीकेट किया जाता है, ठीक है। इसको क्या किया जाता है, डुप्लीकेट, ठीक है। इसको डुप्लीकेट करने के पीछे का रीजन बताता हूँ। ये क्या होगा कि एक पार्टीशन इस पार्टीशन से ज्वाइन करेगा, ठीक है, अपना। अब ये जो शॉर्ट वाला हो चुका है, छोटा पार्टीशन हो चुका है जो हाफ होके, ये पार्टीशन इससे ज्वाइन करेगा, ये पार्टीशन इससे ज्वाइन करेगा, मतलब सबके पास अपना सामने में की प्रेजेंट होगा ज्वाइन करने के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से सब आपस में ज्वाइन कर लेगा, ठीक है। और ज्वाइन होने के बाद वो शॉर्ट हो जाएगा, पहले मतलब इन दोनों को आके शॉर्ट करना पड़ेगा और शॉर्ट करके मर्ज करना होगा, ठीक है। तो इसलिए हमें राइट हैंड साइड की डेटा को डुप्लीकेट करनी पड़ेगी। तो AQE सफल रीडर जो है वो दोनों साइड जाएगा, ऑल्दो हमारे को राइट हैंड साइड में AQE का कुछ फीचर्स नहीं चाहिए फिर भी जाएगा। तो अब जब डेटा मतलब जब हमारे AQE actual में काम करता है इंडस्ट्री में, जब हम कोड को लिखते हैं तो वो काम करता है, तो सबसे पहले वो अगर कोलिस की कहीं पे भी सिचुएशन बनती है तो सबसे पहले उसको कोलिस कर देगा। अगर यहाँ पे भी कोलिस की सिचुएशन होगी तो पहले कोलिस कर देगा। कोलिस करने के बाद आपको <clears throat> अगर ज़रूरत पड़ती है तो ये हमें स्क्यूड डेटा को अपना स्प्लिट करके छोटे छोटे पार्टीशन में कन्वर्ट करके और राइट हैंड साइड में उसी की को डुप्लीकेट करके तब ज्वाइन लगाएगा। तो इस तरीके से हमारा AQE काम कर रहा होता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा डायनामिकली ऑप्टिमाइजिंग स्क्यू ज्वाइन, ठीक है। अब हम थोड़ा सा आप लोग को एक बार रीकैप करवा देते हैं, मतलब समरी में बता देते हैं थोड़ा सा कि AQE क्या होता है, Adaptive Query Execution, जो कि रन टाइम पे डिसाइड करता है कि हमें कैसे अपने जो स्क्यूड डेटा है उसको फिक्स करना है, ठीक है। तो सबसे पहले है कोलिस करके, ठीक है। अब कोलिस कैसे करता है, ये देखता है कि अच्छा हमारे पास डेटा है, अलग अलग पार्टीशंस में डेटा है, और ये क्या है कि जैसे यहाँ पे शुगर वाली डेटा जो थी वो डेटा, एक मिनट, ये जो शुगर वाली डेटा थी वो हर पार्टीशन में ज़्यादा थी, तो उसको क्या किया कि बाकी जो छोटे छोटे इसको पार्टीशंस मिले थे उस छोटे छोटे पार्टीशंस को इसने एक साथ मर्ज कर दिया और एक बड़ा पार्टीशन बना लिया। इससे हमारी टास्क भी घट गई, सीपीयू कोर भी हमने बचा लिया, ठीक है। एक पहली चीज़ हो गई। अब उसके बाद दूसरी चीज़ क्या होती है कि डायनेमिकली स्विचिंग ज्वाइन स्ट्रेटजी। जैसे आप ज्वाइन लगा रहे हो और उस केस में आपने कहीं फिल्टर लगा रखा है, जब फिल्टर लगाते हैं तो साइज बहुत रिड्यूस हो सकता है, कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है। अगर ज़्यादा हो गया मतलब कि वो टेबल के जो ब्रॉडकास्ट टेबल के साइज से कम हो गया तो उसको ब्रॉडकास्ट कर दिया जाता है, और इससे हम अपना जो शॉर्ट मर्ज वाला परफॉर्म, जो शॉर्ट मर्ज वाली जो आ, क्या बोल सकते हैं उसको, ऑपरेशन है, सॉर्ट मर्ज ज्वाइन वाली जो ऑपरेशन है उसको हम बचा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हमारा थर्ड वाला आता है dynamic dynamically optimising skew join. अब आपके पास डेटा तो स्क्यू हो चुका है तो उसको ऑप्टिमाइज कैसे करोगे? एक तो सॉल्टिंग वाली ट्रिक अपनाई जाती थी पहले, बट अब AQE उसे भी हैंडल कर लेता है, जहाँ पे कि वो खुद ही डेटा को स्प्लिट कर देता है। यहाँ से डेटा को स्प्लिट करके इसने दो पार्ट में डेटा को बना लिया और उसके बाद यहाँ पे राइट हैंड साइड में इसने डुप्लीकेट कर लिया ताकि ज्वाइन सही से लग सके, ठीक है। तो इस तरीके से हर एक पार्टीशन सेल्फ सफिशिएंट हो जाता है ज्वाइन लगाने के लिए। तो यही थी हमारी AQE। अगर डिटेल में कहीं पे भी आपसे कुछ भी पूछा जाता है तो अब आप आंसर कर पाओगे, ठीक है। और कुछ कॉन्फ़िगरेशन है जो कि मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको। ये सारी चीज़ें मुझे कहाँ से मिली, तो ये मिलती हैं कॉन्फ़िगरेशन के अंदर से, और मैं कॉन्फ़िगरेशन दिखाता हूँ, ठीक है। ठीक है, यहाँ पे परफॉर्मेंस ट्यूनिंग के अंदर आप नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको दिखाते हैं Adaptive Query Execution है, ठीक है। कोलिस कर रहा है तो कोलिस करने में भी देखो बहुत सारे यहाँ पे फीचर्स दिए हुए हैं कि कब कौन सी चीज़ इनेबल करेंगे और राइट हैंड साइड में उसका मीनिंग दिया रहता है। तो यहीं से मैं सारी चीज़ें आपको बता रहा हूँ कि ये कैसे हमारा काम कर रहा है, ठीक है। तो ये वाली चीज़ जो है वो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप कर सकते हो। इसी तरीके से सॉर्ट मर्ज ज्वाइन कोई ब्रॉडकास्ट में कैसे ज्वाइन कर रहा होता है, यहाँ पे कहीं पे तो मैंने 64 MB और 256 MB वाली जो ली थी वो इधर से ही उठाया था मैंने, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या है, optimising skew join, skew join भी बता दिया, ठीक है। तो ये सारे ही फीचर्स हैं जो हमें यूज करने हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं और मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।